पूरे नौर्थ इंडिया के अंदर उत्तर भारत के अंदर अगर कोई सबसे फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन और हनीमून डेस्टिनेशन है तो एक ही है मनाली उसके फीचे बहुत सारी बज़ा है मैंने अपने पिछले सालों की यात्राओं के दौरान वो सारे एक्सपिरियंस करें जो मैं हमेशा से करना चाहता था और उनी एक्सपिरियंस के बिहाँ पर आज मैं इस वीडियो के अंदर अपनी जितनी भी वीवर्स हैं उसमें इस बहु आज YT भारत चनल पर मैं नवीन दूबे वो डिटेल्ड वीडियो लेकर के आ गया हूँ सारे सिनेमेटिक शौर्ट्स के दौरा मैं आपको बताऊंगा कि मनाली में वो क्या-क्या एक्सपिरियंसेस हैं जो आप हमेशा से करना चाहते थे दोस्तों मनाली में प्रकरती ने ने मैं हमेशा से एक्सपिरियंस करना चाहता था मैं पैरेगलाइडिंग करना चाहता था मेरे को वहाँ पर मिली मैं स्कीन करना चाहता था मेरे को वहाँ पर मिली मैं रिवर राफ्टिंग करना चाहता था मेरे को वहाँ पर मिली एडवेंचर एक्टिविटीज करना चाहता था मेरे को वहाँ पर मिली ऐसी सारी चीजे मिली जो मैं हमेशा से चाहता था और आप भी जुरूर चाहते होंगे अगर आप ये सारी जानकारे हासिल करना चाहते हैं तो बने रहिए इस वीडियो पर लास तर वाइटी भारत चनल पर मैं शुरू करता हूँ डिटेल वीडियो मनाली का थोड़ा सा लंबा होगा लेकिन अगर आप मनाली जाना चाहते हैं फ्यूचर में कभी भी या अभी जा रहे हैं प्लैनिंग कर रहे हैं तो इस वीडियो को देख लिजे सब कुछ समझ में आ जाएगा पूरी प्लैनिंग आपको बताई जाएगी क्या कोस्ट पड़ती है वो सारे खुलासे किये जाएगे क्या करें क्या ना करें सारी जानकारियों के साथ आई शूरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों मनाली जाने के लिए सबसे पहरे जुरूरी है कि आप एक पैकेज को बनाए पैकेज को बनाने के लिए आपको ट्रेवल एजेंट की रिक्वार्वन पड़ेगी मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कुछ ट्रेवल एजेंट्स के नाम और फोन नंबर साथ में इमेल आईडी ये सब देने जा रहा हूँ जहां पर आप कॉन्टेक्ट करके उनसे पैकेज बनवा सकते हैं दोस्तों मेरा कोई कमिशन नहीं है आप इसीज़ का ध्यान रखेगा और मेरा सिर्फ मकसद है इस वीडियो का बनाने का कि आपको मैं डिटेल प्रोवाइड कर दूँ अगर आप मनाली जा रहे हैं तो दोस्तों मनाली के लिए सबसे पहले आपको पैकेज बनवाना होगा पैकेज दो प्रकार के होते हैं नॉर्मेल पैकेज और हनीमून पैकेज क्योंकि मनाली सबसे जादा फेमस है हनीमून डेस्टेंशन के लिए तो इसमें जो हमारे हनीमून पैकेज होते हैं वो पूरे क्यूरिटिड होते हैं पूरे क्राफ्टिड होते हैं स्पेशल होते हैं हनीमून ट्रैवलर्स के लिए तो सबसे पहले मैं आपको वो common चीजे बताता हूँ जो honeymoon package के अंदर और non honeymoon package दोनों में होती है दोस्तों honeymoon package और non honeymoon package दोनों में जो चीजे होती है वो होती है दिल्ली से दिल्ली तक Volvo bus की दो tickets क्योंकि आप couple है honeymoon package को try कर रहे हैं तो एक couple यानि की दो लोग ही होंगे इन couples के लिए दो Volvo की ticket होंगी Volvo bus ऐसी होती है तो बहुत ही अरामदा एक सफर को आप करेंगे जिस Volvo के दो आपको दो tickets provide करी जाएंगी दिल्ली से मनाली मनाली से वापस दिल्ली के लिए आपको दोनों ही packages के अंदर hotel room provide किया जाएगा हलाकि difference यह होता है honeymoon और non honeymoon package में कि non honeymoon में normal room होता है और honeymoon package के अंदर super deluxe room की categories provide करी जाती है इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि आपको वहाँ पर घूमने फिरने के लिए क्या-क्या facilities provide करी जाएंगी तो घूमने के लिए क्योंकि आपका three nights four days का package होता है मनाली के अंदर तो आपको सबसे first day जो है वो local sightning करवाई जाती है मनाली की तो honeymoon और non honeymoon package में यह जो sighting का जो scene है तीनों दिन का वो दोनों ही packages होता है आपको local sightning करवाई जाएगी local sightning के अंदर आपको क्या क्या जगे दिखाई जाएंगी उसका मैं आपको detail देने जा रहा हूँ laptop में मैंने सारी information collect कर ली है वही से मैं आपको बताने जा रहा हूँ सबसे पहले जब आप पहुँचेंगे मनाली day one पर तो आपको पहुँचने के बार कुछ अराम करने के बार आपको कार लेने आएगी खास करके औल्टो लेने आती है औल्टो आपको ले जाएगी local sightning के लिए मनाली की और आपको सबसे पहले ले जाएगी hadimba temple one vihar तिबतन monastery mall road national park one vihar hong kong market तो इन सारी जगहों पर आपको ले जाया जाएगा इसके बार यह आपका day one complete हो गया है day two पर आपको solang valley ले जाया जाएगा या आपको ले जाया जाएगा रोहतांग पास या आपको ले जाया जाएगा नागर कासल दोस्टे डिपेंड करता है season के उपर solang valley खुलती है आपका सर्दियों के मौसम में और नागर कासल और रोहतांग पास खुलता है आपका गर्मियों में तो रोहतांग पास और कई बार रोहतांग पास पर बंद होता है इसलिए जो हमारे जो टुरिस्ट हैं उनको जाना पड़ता है नागर कासल नागर कासल भी बहुत सुंदर जगह है मैं नागर कासल जा चुका है वहाँ पर एक बहुत ही सुंदर ज़रना है और इस रस्ते में नागर कासल के आपको चार-पास जगह और भी लिखाई जाएंगी जो बहुत ही मनमुहग जगह होती है और आपको बीच में रिवर राफ्टिंग का भी option प्रवाइड करा जाता है जब आप नागर कासल जाते हैं तो रिवर राफ्टिंग का भी आप आनंद ले सकते हैं परेगलाइडिंग भी करना चाहें मनिकरन एक बहुती फेमस तीर्थिस्तल है गुर्दवारा है जो बहुती सुंदर पारवती वैली के वातवरण में के बीच में एक बहुती सुंदर पवित्र तीर्थिस्तल है गुर्दवारा है वहाँ पर सलफर वाटर का एक पूल बना हुआ है जहां पर आप नहा करके आप गुर्द्वारे के दर्शन कर सकते हैं लंगर का लाब उठा सकते हैं तो इस लाब को उठाने के बार आप सेम डे पर वापस आएंगे रात को अराम करेंगे और अगले दिन जो आपका फूर्थ डे होगा उस दिन आप सुबह होटल से चेक वहां पर आप आप मारकेटिंग कर ये वहां प पारशेशन के लिए और आपको शाम को उसी दिन वापस दिल्ली के लिए वालॉ बस पकड़ती होगी तो यह जो चीजे मैं आपको बताएヤे दोनों हनीमून और नौनकर कटेज चीज़े होती है लेकिन अम मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि honeymoon package के अंदर क्या difference होता है तो सो honeymoon package के अंदर जो difference होता है वो खास करके होता है जब आप जाते है honeymoon package में तो आपको welcome drink on arrival provide कर जाता है आपको evening में चाय के साथ snacks और cookies provide कर जाती है आपका unlimited breakfast और dinner होता है आपको एक दि दिन के लिए candle light dinner की facility provide करी जाती है regular disc को ठिक की entry होती है आप जब departure करते हैं वहां थे जब आप वापस दिल्ली के लिए आते हैं तो आपको एक gift provide किया जाता है जो complimentary होता है आपको cake की facility provide कर जाती है आपको इसके साथ cake के साथ साथ flower bed decoration होती है एक fruit wine की bottle आपको provide कर जाती है और यह सारी facilities के साथ साथ कुछ और भी जो hotels हमारे हैं वो extra facilities भी provide कर जाते हैं लेकिन यह मैंने वो facility आपको बताई जो सबसे common facilities हैं सभी honeymoon packages में provide करी जाती हैं अब बात करते हैं कि दोलों की cost में क्या difference होता है दोस्तों non honeymoon package की बात करें तो यह लगबग 10,000 रुपे तक पढ़ता ह है एक couple के लिए आप honeymoon package लेते हैं तो यह पढ़ता है 18 से 25,000 यह depend करता है आपका hotel की category क्या है कई बहुत बढ़िया बढ़िया resort है तो 25,000 लेते हैं कई normal resort है तो वो 18,000 रुपे तक का cost करते हैं लेकिन यह जो experience provide करते हैं मनाली के अंदर सभी resort सभी जो honeymoon package provide करने वाले जो हमारे अच्छे packages provide करते हैं सारी facilities provide करते हैं इसके साथ साथ मैं आपको और चीज़ बताना चाहूंगा कि और detail मैं आपको देना चाहता हूँ जो आप हमेशा जा जाना चाहते थे कि आपको क्या क्या चीज़े इसमें included नहीं होती है और किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ दोस्तों जब आप कहीं पर जाते हैं तो वहाँ पर कुछ कुछ जगे पर आपको parking के charges देने पड़ेंगे इसके साथ साथ आप जो र तांग पास जाते हैं या सोलांग बेली जाते हैं तो रस्ते में आपका जो टेक्सी ड्राइवर है वो आपको रोग करके बोलेगा क्या आप dress ले लिजे मैं आपको recommend करूंगा कभी भी एप रस्ते में से dress purchase ना करें आप जब snow point के पास जाएं अगर आपको जुरत लगती है तो वहाँ पर आप dress purchase कर लिजे 200-200 तक की आपको dress से snow dress मिल जाएगी आपको snow के लिए जो shoes होते हैं जो boots होते हैं वो 50 रुपे के मिल जाएंगे अगर आप snow में जाते हैं तो आपको mall road पर भी snow वाले shoes मिल जाएंगे 50 रुपे के तो आप कहीं भी रस्ते में बीच में रुख करके अगर आपका taxi driver बोलता है कि रुख करके लिजा तो लीजेगा मत क्योंकि 700-600 रुपे लेकर के 1000-500 रुपे तक आपको उल्लू बना करके charges लेते हैं तो ध्यान दीजेगा कभी भी आपको अगर snow point पी जाने की बाद जूरत पड़े तो 50-100 रुपे, 1.500 रुपे, 200 include नहीं होते हैं honeymoon के, इसके लिए आपको extra पर करना पड़ता है, या जितने भी days आप मनाली में वहाँ पर रुकेंगे, तो रुकने के दौरान जो भी आपका lunch का जो time होगा, वो आपका बाहर होगा हमेशा, तो lunch आपको खुद purchase करना होगा, उसकी cost आपको खुद भीर करनी ह होगी, जो आप marketing करते हैं, purchase करते हैं, अपनी families के लिए, friends के लिए, वो आपको खुदी करनी पड़ेगी, तो मेरे according, अगर आप normal couple हैं, तो आपको 10,000 रुपे तक का चार्ज लगेगा, और आप honeymoon अगर couple हैं, तो अच्छा अगर आप package लेते हैं, तो 18,000 चार्ज करेगा, हला आपकी इस से जुड़ी हुई, कोई भी सवाल है, किसी भी तरीके से, तो आप हमारे वीडियो पर comment करके पूछ सकते हैं, वाई की भारत पर मैं अभीन दुबे, वो आपको सारी detail प्रोइड करने जा रहा हूं, क्योंकि मनाली से अच्छा destination पूरे भारत में बहुत ही कम है, जाहे वो honeymoon के लिए हो गया, या travel के लिए होगा, तो आज ही book करें, plan करें, और तयार रहें मनाली के सफर पर, क्योंकि आपको वहाँ पर मिलेंगे snow-capped mountain, बहुत ही सुन्दर valley, सारी adventure activities, इसका experience करने के लिए तयार हो जाएए, मिलते हैं YT भारत के इसी तरह के बहुत ही interesting अग ही में वीडियो को share करें, धन्यवार दोस्तों